आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, ये वाला जो क्वेश्चन है वो करंट इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन है। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। We have a chargeable battery of E M F twelve volt and internal resistance of one ohm, यानी कि आइडियल बैटरी नहीं है। The battery can take a maximum of twenty amperes current during the charging process. If we have a charger which can maintain a potential difference of 16 volt, then what resistance is needed to be connected in series with the charger to charge the given battery? What terminal potential difference do you accept across the terminal of a battery being changed? तो चलिए इस क्वेश्चन का सोल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो हमें एक बैटरी दी गई थी वो बैटरी कुछ इस तरीके की मान लीजिए बैटरी होगी। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल और ये है, तो इस बैटरी का जो ईएमएफ दे रखा है वो हमें दे रखा है ट्वेल्व वोल्ट, और ये आइडियल बैटरी ना होकर कुछ इसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी है जो कि वन ओम दे रखा है। ठीक है, ये हमें दे रखा है, और इससे जो करंट पास हो रही है वो मैक्सिमम कितनी हो सकती है, ट्वेंटी एम्पियर करंट इससे मैक्सिमम पास हो सकती है। तो अब इसने बोल दिया कि हम एक चार्जर को कनेक्ट कर रहे हैं, तो चार्जर को कनेक्ट कर रहे हैं ताकि बैटरी को हम चार्ज करना है। अगर बैटरी को हमें चार्ज करना है तो हमें यहाँ मान लीजिए कि ये कोई एक चार्जर होगा, ये चार्जर होगा तो इस चार्जर के पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल होगा, तो ये यहाँ से कनेक्ट होगा इसके साथ। ठीक है, तो इसका पॉजिटिव टर्मिनल इसके पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो रहा है, जिसके कारण जो चार्जर की जो वोल्टेज थी वो सिक्सटीन वोल्ट है। चार्जर की जो वोल्टेज है वो कितनी दे रखी है, सिक्सटीन वोल्ट दे रखी है हमें। अगर चार्जर की वोल्टेज सिक्सटी वोल्ट है वोल्ट है तो हम क्या कर सकते हैं कि इन दोनों का जो नेट जो वोल्टेज आएगा वो कितना आ जाएगा, देखिए, क्योंकि ये पॉजिटिव टू पॉजिटिव कनेक्ट है, तो जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और जो टोटल जो हमारे पास ईएमएफ बचेगा वो कितना बचेगा, सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व, क्योंकि हमने चार्जर के पॉजिटिव टर्मिनल को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया है तभी बैटरी चार्ज होगी, क्योंकि करंट तो यहाँ से आने वाली है, इसीलिए। तो जो ये आ गया ये कितनी होगी, फोर्टी एट वोल्ट, ये नेट ईएमएफ रहेगी हमारे पास। नेट ईएमएफ ये रहेगी। अब ये हमें बोलना चाह रहा है कि अगर हम यहाँ पर इस बैटरी के साथ एक और इंटरनल रेजिस्टेंस के साथ साथ एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर भी जोड़ दें तो क्या वैल्यू होनी चाहिए कि इससे मैक्सिमम करंट जो होगी वो कितनी हो, ट्वेंटी एम्पियर हो। यानी कि ये जो सर्किट है, ये सर्किट हमें दे रखा है, ये वन ओम दे रखा है, और यहाँ से एक करंट पास हो रही है, करंट की वैल्यू हमें दे रखी है ट्वेंटी एम्पियर। ठीक है, तो इसकी भी दे रखी है हमें ट्वेल्व वोल्ट। तो अब हमसे पूछना चाह रहा है कि आर की क्या वैल्यू हो कि इसमें मैक्सिमम जो करंट है वो ट्वेंटी एम्पियर्स पास हो। तो चलिए हम देख लेते हैं इसमें क्या होगा। इसमें हम सिंपल सा लगा सकते हैं कि V is equals to I into R। V कितना है, ट्वेल्व वोल्ट है, ठीक है, ट्वेल्व वोल्ट। और आई कितना दे रखा है, आई हमें मैक्सिमम ट्वेंटी एम्पियर दे रखा है, इनटू में रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस की जगह हमें आर इक्विवेलेंट लिखना पड़ेगा क्योंकि इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का इक्विवेलेंट लिखना पड़ेगा। तो वो कितना हो जाएगा, series में है, है तो ये हो जाएगा वन प्लस आर। तो यहाँ से हम देख सकते हैं twelve upon twenty equals to one plus R. और इसको हम अगर सोल्व करना चाहें तो हमारे पास आ जाएगा, सॉरी जो सॉरी जो वोल्टेज हमें दे रखा था वो नेट ईएमएफ हमारा 48 वोल्ट आया था। नेट ईएमएफ हमारे पास 48 वोल्ट आया था, तो 48 वोल्ट आया था तो यहाँ 48 करना पड़ेगा। वैल्यूज़ ध्यान से पुट करें, 48 upon twenty upon is equals to one plus R. तो यहाँ से जो आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारे पास कैलकुलेट करने पे 1.4 ओम आ जाएगी। ठीक है, हमने यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक कर दी थी वैल्यूज़ पुट करने में कि जो नेट ईएमएफ हमने निकाला था वो 48 वोल्ट है क्योंकि बैटरी चार्ज हो रही थी, चार्जर के साथ जुड़ा हुआ था बैटरी। ठीक है, तो यहाँ पे 48 वोल्ट आएगा ईएमएफ। तो यहाँ वी की जगह हम वैल्यू कितनी रखेंगे, 48, वी की जगह 48 वैल्यू रखेंगे, यहाँ पर 20 एम्पियर इंटू में वन प्लस आर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको सोल्व कर लेंगे तो यहाँ से इंटर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 1.4 ओम हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, अब जो नेक्स्ट पार्ट हमसे पूछा था कि terminal potential difference क्या होना चाहिए, तो जब एक बैटरी चार्ज होती है तो हमें पता होता है कि एक बैटरी चार्ज हो रही है, उसका जो उसका जब एक कोई भी करंट आई पास होती है, ये ई है, इसका ईएमएफ है बैटरी का, जो हमें बैटरी का ईएमएफ ट्वेल्व वोल्ट है और ये इंटरनल एक्सटर्नल रेजिस्टेंस नहीं लगा हुआ, अब इंटरनल रेजिस्टेंस ही लगा हुआ है सिर्फ। तो अब हम इसकी टर्मिनल वोल्टेज का डायरेक्टली हमें नोट्स या थ्योरी से पता होता है क्या होगा, जो इंटरनल जो terminal potential difference होगा वो कितना होगा, वो ई प्लस में आई इंटू आर. तो इसमें वैल्यूज़ पुट कर देते हैं, ट्वेल्व प्लस में आई की जो वैल्यू दे रखी थी हमें मैक्सिमम कितनी करंट देखी ट्वेंटी एम्पियर, और जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो कितना है ओम का है, वन ओम का। तो ये आंसर आ जाएगा हमारा थर्टी टू वोल्ट आ जाएगा क्योंकि ये potential difference दे रखा है। तो यहाँ पे हमने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस और जो कि बैटरी के terminal potential difference था वो हमने फाइंड कर चुके हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।